So hello everyone, I welcome all of you on Ek Dum basic. और आज हम स्टार्ट करने वाले हैं Narration, जिनको direct indirect भी बोलते हैं। और हाँ यार, वो इसकी वीडियो आप सभी ने काफ़ी अच्छे से देखी है, तभी आपके अच्छे मार्क्स भी आ रखे हैं जो लास्ट ऑनलाइन टेस्ट था जो सेवन्थ क्लास में डाला हुआ था। सो गुड यार, thanks कि आपने अच्छे से सारे कॉन्सेप्ट समझे। और अब सेम वे में हम करने जा रहे हैं Narration. Narration में भी यार कुछ भी नहीं रटना आपको, जस्ट समझने वाली चीज़ें हैं सारी। अगर किसी बच्चे ने वॉइस की वीडियोज़ नहीं देखी हैं तो कम से कम वॉइस की फर्स्ट क्लास जरूर देख ले, क्योंकि फर्स्ट क्लास में टेंस आइडेंटिफिकेशन के बारे में बताया हुआ है, जो कि काफ़ी जरूरी है Narration करने के लिए। और Narration में आपको वॉइस से भी ज़्यादा मजा आएगा, ये बात मैं गारंटी के साथ कह सकता हूँ। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं यार Narration. सबसे पहले दोस्तों मतलब समझते हैं कि Narration का मतलब क्या होता है, क्यों बनाया गया। ये बना है नैरेट वर्ड से। नैरेट करना मतलब आपको किसी ने कोई बात कही और वही बात आप किसी और को जाके बताते हैं तो वो कैसे बताएंगे, उसी को Narration कहते हैं। जैसे मोदी जी ने कहा मैं चाइना को करारा जवाब दूंगा। अब यही बात आप अपने किसी दोस्त को जाके बता रहे हैं तो आप कैसे बताएंगे, मोदी जी ने कहा वह, वहां पे स्टार्टिंग में डायरेक्टली जब मोदी जी ने बोला तो बोला मैं करारा जवाब दूंगा, लेकिन आप अपने किसी दूसरे दोस्त को जाके बताएंगे तो उसको बोलेंगे कि मोदी जी ने कहा वह चाइना को करारा जवाब देंगे, ठीक है। तो ये जो मैं से वह बन गया ना, यही है बस Narration, इससे ज्यादा कुछ नहीं है, ठीक है। सो ऐसे यही कॉन्सेप्ट आपको अच्छे से समझना है, बस प्रैक्टिकली आप समझेंगे तो कोई दिक्कत नहीं आएगी। और इन्हीं को direct indirect भी बोलते हैं। डायरेक्ट का मतलब होता है आप किसी से कोई बात कह रहे हैं तब डायरेक्टली आप जो बात कह रहे हैं। इनडायरेक्ट मतलब किसी और को जाके वो बात कही जा रही है तो उसको बोलते हैं इनडायरेक्ट, ठीक है। <clears throat> तो फिर चलिए स्टार्ट करते हैं। मैं सेंटेंसेस से समझाऊंगा तो और अच्छे से आपको समझ आएगा। तो फिर चलिए देखो यार, <clears throat> ये जो है ये डायरेक्ट स्पीच। डायरेक्ट स्पीच का क्या मतलब होता है, <clears throat> डायरेक्टली ये उसी बंदे ने बात कही है। Rakesh said to me, Rakesh ने मेरे से कहा, I work hard, मैं कठिन परिश्रम करता हूं। क्या हुआ होगा, थोड़ा सा कहानी समझिए, एक दो सेंटेंस में जब आप कहानी समझेंगे तो इजीली आपको बताना आ जाएगा। रूल्स को रटने की जरूरत आपको नहीं है। अगर आप रूल्स को रटने लगेंगे तो फिर यार कितना क्या रटेंगे, और अगर किसी को रूल्स रटने हैं तो लास्ट में मैं रूल्स से भी करवाऊंगा। सो एक बार पहले आप, लेकिन कॉन्सेप्ट मैं चाहता हूं आप प्रैक्टिकली समझ लें कि Narration में होता क्या है। तो ये देखो, ये डायरेक्ट स्पीच है। Rakesh said to me I work hard. इसमें यार जो ये चीज होती है जो स्टार्टिंग में, इसको बोलते हैं रिपोर्टिंग वर्ब। रिपोर्टिंग वर्ब का क्या मतलब हुआ, यहां से वर्ब देख के आपको पता चलेगा पास्ट में है, प्रेजेंट में है या फ्यूचर में। तो अगर कभी भी ये पास्ट में होगी तभी आगे आपको टेंस चेंज करना होता है, अदरवाइज टेंस चेंज नहीं करना होता। ऐसा क्यों है वो आपको कॉन्सेप्चुअली जब हम इसको सोल्व करेंगे तब समझ आ जाएगा। I work hard, मैं कठिन परिश्रम करता हूं। देखो यार क्या हुआ होगा, मैं राकेश के पास गया और मैंने देखा राकेश काफी पढ़ रहा है। मैंने कहा हाँ भाई राकेश क्या कर रहा है आजकल, तो तू काफी पढ़ाई कर रहा है। तो बोलता हाँ I work hard, मैं कठिन परिश्रम करता हूं। अब ये बात मैंने सुनी और हाँ ये रिपोर्टिंग वर्ब और ये हो जाती है रिपोर्टिंग स्पीच।
बस ये जस्ट आपकी नॉलेज के लिए बता रहा हूं, अदरवाइज आपको इसका नहीं भी पता होगा तो कोई खास फर्क नहीं पड़ता। रिपोर्टिंग वर्ब किसको बोलते हैं और रिपोर्टिंग स्पीच किसको बोलते हैं। ये वर्ब और ये स्पीच। तो अब देखो, अब राकेश ने ये बात कही, अब यही बात मैं अगर अपने किसी दोस्त को जाके बताऊंगा तो कैसे बताऊंगा? राकेश टोल्ड मी, राकेश ने मुझे बताया। देखो राकेश सेड टू चेंज हो जाएगा टोल्ड में, क्योंकि यहां पे उसने कहा और अभी वो बता रहा है। तो राकेश टोल्ड मी, मैं, उसने मेरे से बात कही थी, मैं अपने किसी दोस्त, कोई दूसरा दोस्त है मेरा रमेश, मैं रमेश के पास गया, रमेश ने पूछा और भाई राकेश से मिला है क्या आजकल में? तो मैंने कहा हाँ यार मैं गया था। एंड राकेश टोल्ड मी, राकेश ने मुझे बताया दैट ही वर्कड हार्ड। अब हो सकता है जब मैं उसके पास गया तब उसके एग्जाम वगैरह चल रहे थे, तो वो कठिन परिश्रम कर रहा था भाई, उस टाइम पे काफी पढ़ाई कर रहा था। लेकिन जब मैं ये बात बताने रमेश को गया दस दिन बाद, तब एग्जाम भी हो चुके थे, तो मैं ये चीज कैसे बताऊंगा? ये पहले की चीज हो चुकी है ना अब तो, इसीलिए क्योंकि ये पहले की चीज हो चुकी है, जब मैं आगे वाले बंदे को नरेट कर रहा हूं तो ये टेंस चेंज होके प्रेजेंट से पास्ट हो जाता है। जस्ट दो से तीन सेंटेंसेस करेंगे तो आपको बिल्कुल क्लियर कट कॉन्सेप्ट समझ में आ जाएगा। तो मैं क्या बताऊंगा, भाई राकेश मिला था मुझे और उसने मुझे बताया, Rakesh told me that he worked hard. ये आई से ही क्यों बन गया ये बताओ। यहां पे तो राकेश जब डायरेक्ट मेरे से बात कर रहा था तो वो बोल रहा था आई वर्क हार्ड, राकेश ने मेरे से कहा आई वर्क हार्ड। लेकिन अब मैं किसी रमेश को जाके बताऊंगा, हमारा जो दोनों का दोस्त है कोई, तो मैं बताऊंगा ही वर्कड हार्ड। यहां पे आई से ही हो जाएगा। क्यों हो जाएगा? क्योंकि अभी मैं राकेश की बात कर रहा हूं, वो मेरे पास नहीं और मैं नहीं हूं ना। आई तो अब मैं अगर बोल रहा हूं तो आई तो मैं हो जाऊंगा, लेकिन मैं तो नहीं, राकेश कर रहा है कठिन कठिन काम जो है ना, वर्क हार्ड, कठिन परिश्रम जो है वो राकेश कर रहा है। तो मैं बताऊंगा राकेश वर्कड हार्ड, आगे टेंस पास्ट हो जाएगा, सिंपल। अब देखो एक और करते हैं सेंटेंस, आपको बिल्कुल इजीली समझ में आ जाएगा। कहानी से अगर आप समझेंगे तो कुछ रटने की जरूरत नहीं पड़ेगी। <clears throat> राकेश टोल्ड मी और आई से ही चेंज हो गया। क्यों हो गया? क्योंकि ये बात मैंने किसी और को जाके बताई है। तब यहां पे तो आई कौन था? यहां पे राकेश था। I, Rakesh said to me I work hard, तो वहां पे आई कौन था? राकेश खुद था। लेकिन मैं अगर रमेश को, किसी तीसरे आदमी को, किसी तीसरे दोस्त को जाके बताऊंगा तो मैं कैसे बताऊंगा? राकेश टोल्ड मी, राकेश ने मुझे बताया दैट ही वर्कड हार्ड। चलो अब नेक्स्ट करते हैं यार। ये देखो, Ram, Ram said to me you are working hard. भाई राम मेरे घर आया होगा, ये राम था, ये मेरे घर आया और इसने देखा कि मैं पढ़ाई कर रहा हूं, तो ये मेरे से बोलता है यार यू आर वर्किंग हार्ड, आप कठिन परिश्रम कर रहे हो। ठीक है, अब किसी मैं किसी अब मैं जाऊंगा किसी दूसरे दोस्त के पास, हमारा जो दोनों का दोस्त है, मान लो वो रमेश है, ठीक है, मैं रमेश के पास जाके क्या बोलूंगा? रमेश बोलेगा भाई राम से मिला है क्या? तो मैं कहूंगा हाँ यार राम आया था मेरे घर, and Ram told me, Ram टोल्ड मी, राम ने मुझे कहा। अब यहाँ यू किसमें हो जाएगा? देखो राम मेरे घर पे आया था तो उसने कहा यू आर वर्किंग हार्ड, तो ये यू कौन है? ये मैं खुद हूँ। जब मैं बताने जा रहा हूँ बात तो ये यू मैं खुद ही तो हूँ। तो मैं रमेश को जाके क्या कहूँगा, भाई राम मेरे घर आया था और उसने क्या कहा, that I was working hard, कि मैं कठिन परिश्रम कर रहा था उस टाइम पे, क्योंकि ये बात जब मैं बताने जा रहा हूँ तो उससे पहले की बात हो चुकी है। जब मैं ये बात बताने जा रहा हूँ तो उससे पहले की बात हो चुकी है, क्योंकि यहाँ पे देखो said to me, said to जो है पास्ट टेंस का यूज किया गया है रिपोर्टिंग वर्ब में, और जब मैं बताने जाऊँगा तो ये बात और पास्ट हो चुकी होगी, तो ऑब्वियसली आपको जो प्रेजेंट है वो पास्ट में ले जाना पड़ता है Narration में। Ram told me that I was working hard, ये यू से आई कैसे चेंज हो गया ये समझो अच्छे से। Ram said to me you are working hard, Ram मेरे घर आया और राम ने क्या कहा होगा, you are working hard. Ram ने मेरे से ये बात कही। अब मैं ये बात नरेट कर रहा हूँ, Narration है तो मुझे नरेट करना पड़ेगा, तो मैं किसी दूसरे आदमी को जाके, तीसरे आदमी को जाके, मान लो हम दोनों का दोस्त है कोई रमेश, मैं क्या कहूँगा कि राम मेरे घर आया था और उसने कहा मैं बहुत कठिन परिश्रम कर रहा हूँ, कर रहा था हो जाएगा, मैं बताने जा रहा हूँ तो आर से वाज हो जाएगा, और मेन चीज जो है ये यू से आई हो जाएगा। तो यू से आई आप लोगों को I hope समझ आ गया होगा, क्योंकि जब आप किसी को बताने जाओगे वो चीज तो आप कैसे बताओगे वो चीज आपको समझ आनी चाहिए, वही Narration है बस। चलो एक और सेंटेंस देख लेते हैं। देखो Ram told me that I was working hard, R से वोज हो गया और यू से आई, ये मेन चीज है, ठीक है। सेड टू को टोल्ड में चेंज कर देते हैं हमेशा। देखो, और ये सेड टू टोल्ड में क्यों हो गया, टोल्ड के आगे टू क्यों नहीं लगा, ये भी आपको मैं धीरे धीरे आगे बताऊँगा, ठीक है। अभी आप मेन कॉन्सेप्ट समझिए कैसे चेंज करते हैं। Rohit said to me she is studying today. देखो यार, रोहित आया मेरे घर और हम दोनों ही कोई क्लासमेट थी जो हम लोगों को दोनों को पसंद थी, तो मैंने उससे पूछ लिया अरे यार सीमा क्या कर रही है अभी, आजकल क्या कर रही है। तो वो उसके घर के आगे से होके आ रहा है, तो उसके घर के आगे से जब वो आया तो उसने देखा होगा ऐसे सीमा के घर की ओर कि सीमा तो पढ़ रही है। तो वो मेरे को आके बोलता है भाई मैं वहीं उसके घर के सामने से आ रहा हूँ और शी इज स्टडिंग टुडे, वो आज पढ़ रही है, वो आज पढ़ रही है। अब हम दोनों का कोई एक तीसरा दोस्त है रमेश, रमेश को इधर लिख लेते हैं, ठीक है। हम दोनों का एक तीसरा दोस्त है रमेश, तो वो रमेश को जाके मैं कैसे बताऊँगा, मैं बताऊँगा रोहित टोल्ड मी, रोहित ने मुझे कहा कि शी वाज स्टडिंग, शी तो शी रहेगी, देखो वह, रोहित ने मेरे से आके कहा वह पढ़ रही है, तो मैं किसी दू-, तीसरे दोस्त को जाके बताऊँगा तो भी तो सेम ही चीज हो जाएगी, वह पढ़ रही थी, ठीक है, तो वह तो वह ही रहेगी यार, तो क्योंकि हम तीसरी चीज बंदे के बारे में बात कर रहे थे, तो सीमा के बारे में बात हो रही है मान लो, तो हम दोनों जब बात करेंगे तीसरे आदमी को जाके मैं वही सेम चीज बताऊंगा, तो मैं बताऊंगा she was studying, और टुडे का क्या हो जाएगा, जब वो मेरे घर आया था रोहित, तो उस दिन तो उसने बोल दिया कि टुडे। अब ये बात हो सकता है मैं पांच दिन बाद जाके बता रहा हूं रमेश को, तो पांच दिन बाद अगर जाके बताऊंगा तो क्या मैं बोल सकता हूं टुडे? नहीं भाई, क्यों नहीं बोल सकता? क्योंकि वो बात तो पहले की है, उस दिन जब था तब की बात है ये। तो टुडे किस चीज में चेंज हो जाएगा? That day. Today किस में चेंज हो जाएगा? That day, कि भाई जिस दिन हमारी बात हुई थी उस दिन, that day, उस दिन, तो इसीलिए टुडे चेंज हो जाता है that day में। तो इनको रटे नहीं, समझें क्यों चेंज होता है टुडे that day में, क्यों यस्टरडे चेंज होता है the previous day में, ठीक है। सो अब देखो, Rohit told me that she was studying that day, कि रोहित ने मुझे बताया कि वह पढ़ रही थी उस दिन। सो I hope यार यहाँ पे आपको ये कॉन्सेप्ट बिल्कुल क्लियर हो गया होगा। तो क्या क्या सीखा हमने यहाँ पे कि सेड टू रिपोर्टिंग वर्ब जब भी पास्ट में होगी, रिपोर्टिंग वर्ब जब भी पास्ट में होगी तो आगे जो रिपोर्टिंग स्पीच है वो भी चेंज हो जाएगी, टेंस चेंज हो जाएगा उसका, और किसमें चेंज होगा? प्रेजेंट होगा तो पास्ट में हो जाएगा। पास्ट देखो कैसे चेंज होता है, देखो यहाँ पे प्रेजेंट इंडेफिनेट था, पास्ट इंडेफिनेट में बन गया। ये प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस था, ये पास्ट कॉन्टिन्यूअस में बन गया। यहाँ पे प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस था, पास्ट कॉन्टिन्यूअस में बन गया। और अगर प्रेजेंट परफेक्ट होता तो पास्ट परफेक्ट में बन जाता, और पास्ट इंडेफिनेट होता तो क्या होता? देखो जो भी टेंस होगा ना उससे पहले वाला बन जाता हमेशा। टेंस कैसे चलते हैं? देखो फ्यूचर से पहले का समय होता है प्रेजेंट, प्रेजेंट से पहले का पास्ट, और पास्ट से भी पहले का समय क्या होता है? पास्ट परफेक्ट। कैसे? देखो आपने सुना होगा यार, पास्ट परफेक्ट वो टेंसेज होते हैं जहां पे एक काम होने से पहले दूसरा काम हो गया, दोनों ही पास्ट में है लेकिन पास्ट से भी पहले कोई काम हो गया। याद करो वो sentence, the train had left before I reached station, कि जब मैं स्टेशन पे पहुंचा उससे पहले ट्रेन जा चुकी थी। तो जब मैं पहुंचा ये भी पास्ट में है, और उससे पहले, उससे भी पहले ट्रेन जा चुकी थी। तो पास्ट से भी पहले अगर कोई काम हो जाए ना, जब आप बता रहे हो वो खुद पास्ट में आप चीज बता रहे हो और उससे भी पहले कुछ हो जाए तो वहां पे पास्ट परफेक्ट यूज करते हैं। सो पास्ट परफेक्ट का कॉन्सेप्ट आपको ऑलरेडी दोबारा से क्लियर भी हो गया होगा अभी। ऑलरेडी हमने जब टेंस आइडेंटिफिकेशन किया तब भी इस चीज के बारे में डिस्कस किया था। तो देखो अगर पास्ट इंडेफिनिट होगा तो पास्ट परफेक्ट में चेंज हो जाएगा, और पास्ट परफेक्ट अगर ऑलरेडी पास्ट परफेक्ट में ही अगर यहाँ पे रिपोर्टिंग स्पीच होती तो उसको किस में चेंज कर दे? पास्ट परफेक्ट से तो कुछ है ही नहीं भाई पीछे कुछ, भाई पास्ट इंडेफिनिट था तो आपने पास्ट परफेक्ट में कर दिया, उससे भी पीछे का समय। लेकिन पास्ट परफेक्ट से पीछे का क्या समय होगा, वहां से तो पीछे कुछ है ही नहीं, वो तो लास्ट है। तो इसीलिए पास्ट परफेक्ट कभी भी टेंस चेंज नहीं होता, और ऐसे ही पास्ट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस भी कभी चेंज नहीं होता, क्योंकि ऑलरेडी वो पास्ट परफेक्ट काफी पीछे, पीछे से पीछे आप जा ही चुके हो, उससे पीछे जाने की कोई जगह नहीं है। देखो भाई आगे करते हैं अभी।
तो जब ये जो रिपोर्टिंग वर्ब है पास्ट में आई, इसीलिए हमने आगे टेंस चेंज किया। अगर ये प्रेजेंट या फ्यूचर में होती तो करने की जरूरत नहीं पड़ती। देखो अभी क्यों नहीं पड़ती उसकी जरूरत, क्योंकि अगर ये प्रेजेंट में होगी तो मैं प्रेजेंट में ही जाके आगे वाले को बात बताऊंगा ना, कि आगे सेंटेंसेस देख के आपको समझ आ जाएगा। चलो यार देखते हैं। Rohit says to me I have done this work. मैं रोहित के घर गया, मैंने कहा भाई क्या पौधे लगा रखे हैं यार, जबरदस्त, तुमने तो बहुत अच्छा काम कर रखा है, मतलब ये तो बहुत अच्छा काम कर रखा है। तो रोहित ने कहा, रोहित मेरे से क्या कहता है पता है कि I have done this work, कि मैंने ये काम किया है। मैंने कहा भाई बहुत अच्छा। तो यही बात मैं अपने घर पे आया और मैंने अपनी मम्मी जी को बोला कि मम्मी जी रोहित बहुत अच्छा लड़का है, रोहित मुझे मिला था, मैं उसके घर गया तो, and Rohit tells me, says to किस में चेंज हो जाएगा, टेल्स में। Rohit tells me that I have done this work, ये किस में चेंज हो जाएगा? अब मैं अगर बता रहा हूं अपनी मम्मी को तो आई तो नहीं लगाऊंगा मैं, क्योंकि मैं तो खुद बोल रहा हूं, मैंने थोड़ी किया वो अच्छा काम, रोहित ने किया ना, तो उसके लिए मैं क्या कहूंगा, he has done this work. नहीं नहीं, यहां पे तो कोई काम है ही नहीं जब मैं अपनी मम्मी जी को बता रहा हूं, क्योंकि वो तो वो काम था जब मैं रोहित के घर गया तो रोहित ने कहा था this work, अब तो मैं अपने घर आ गया हूं तो मैं बोलूंगा that work. This का क्या हो जाएगा, that, that work. So I hope यहां पे आपको कॉन्सेप्ट समझ आ रहा होगा क्यों दिस को दैट में चेंज किया है। सो, बिल्कुल सिंपल है यार। और ये देखो हैव था तो हैज हो गया, मतलब यहाँ पे टेंस चेंज नहीं किया, यहाँ से हैव से हैड नहीं किया। क्यों नहीं किया? क्योंकि यहाँ पे प्रेजेंट वर्ब थी। मैं उसी टाइम जाके बता रहा हूं अपनी मम्मी को, क्योंकि वो टेंस चेंज हुआ ही नहीं, सेम टाइम पे जाके बता रहा हूं। रिपोर्टिंग वर्ब प्रेजेंट में, तो रिपोर्टिंग वर्ब जब प्रेजेंट और फ्यूचर में होगी तब आपको चेंज नहीं करना है, अगर पास्ट में होगी तो ही चेंज करना होता है। सो I hope ये चीज आपको क्लियर होगी होगी। चलिए यार और नए सेंटेंस करते हैं। और ये आई क्यों चेंज हुआ ही में, ये बिल्कुल आपको क्लियर हो जाना चाहिए, ठीक है। <clears throat> ये रूल के अकॉर्डिंग भी आपको बताऊंगा, वो भी देख लेना यार। लेकिन अगर आपको समझ के करते हो तो आपका कोई Narration गलत नहीं हो सकता कभी भी, क्योंकि ये प्रैक्टिकल सोचने वाली चीज है। जब आप अपनी अरिहंत की बुक में भी देखोगे ना, तो वहां पे Narration जो दे रखी है ना, वो प्रैक्टिकल ग्रामर के अंडर दे रखी है। क्यों? क्योंकि ये प्रैक्टिकली कॉन्सेप्ट समझने वाली चीजें हैं, रटने वाली चीजें नहीं है ये। देखो, Mohit says I love Riya, Mohit कहता है मैं रिया से प्यार करता हूं, ठीक है। अब भाई मैं मोहित के पास गया, मैंने कहा यार मोहित आजकल तुम पढ़ाई वढ़ाई नहीं कर रहे हो, क्या चक्कर है, क्या दिक्कत आ रखी है तुम्हें? तो मोहित कहता मुझे, थोड़ी देर वेट करके मोहित ने सोचा बताऊं या नहीं बताऊं, फिर रोहित बोल, मोहित बोलता मुझे I love रिया, मैं रिया से प्यार करता हूं। तो मैं समझ गया फिर कुछ गड़बड़ है, दाल में काला है। तो अब मैंने क्या किया, मैं फिर किसके पास जाऊंगा, मैं मोहित की मम्मी के पास गया। मैं मोहित की मम्मी जी के पास जाके बोलता हूँ आंटी जी आपको पता है क्या एक बात? वो आंटी जी बोलती हैं क्या बेटा? मैंने कहा मोहित कहता है, Mohit says that, Mohit says that I love Riya बोलूंगा या ही लव? मैं तो मोहित के बारे में बता रहा हूं ना, मोहित के बारे में बताने गया हूं मैं उन आंटी जी को, तो मैं बोलूंगा मोहित के बारे में अगर बात कर रहा हूं तो ही, ही लव, लेकिन ही के कारण लव जो जाएगा रिया।
सिंपल। अब यहाँ पे क्योंकि प्रेजेंट की बात थी तो इसीलिए आगे टेंस चेंज हुआ ही नहीं, क्योंकि प्रेजेंट में मैं उसी टाइम जाके बता रहा हूँ, ठीक है, ऑलमोस्ट साइमल्टेनियसली। अगर यहाँ पे सैड टू होता तो नीचे टोल्ड हो जाता, सैड होता तो सैड हो जाता, और लेकिन उसके कारण क्या हो जाता, फिर आगे टेंस चेंज हो जाता। लेकिन अभी टेंस चेंज इसलिए नहीं हुआ क्योंकि ये सेज प्रेजेंट में। I hope यहाँ तक बात बिल्कुल आपको समझ में आ गई होगी। दोबारा एक बार कहानी सुन लीजिए कैसे हुआ। मोहित मेरे को मिला, मोहित ने कहा I love रिया, मैं रिया से प्यार करता हूं। तो मैं मोहित को की बात सुनी, मैं मोहित की मम्मी जी के पास गया, मैंने कहा आंटी जी आपको पता है एक बात? वो बोलती हैं क्या? मैंने कहा मोहित कह रहा है, Mohit says that he loves Riya. तो क्योंकि मैं यहाँ पे मोहित की बात कर रहा हूं ना, इनडायरेक्टली अगर मुझे ये बात बतानी है तो मैं यहाँ पे आई तो लगा नहीं सकता, I love रिया बोलते ही तो मैं पिट जाऊंगा। तो मुझे मोहित के बारे में बताना है तो मैं बोलूंगा he loves Riya, he loves Riya. ठीक है, यहां तक आपको चीजें समझ आ गई होंगी। अब नेक्स्ट सेंटेंस देख लीजिए। देखो, Yogesh said Monica went to college yesterday. भाई कैसे कहानी रही होगी समझो एक बार। ये कहानियां अगर आप जस्ट फर्स्ट वीडियो में आपको ज्यादा इसलिए समझा रहा हूं क्योंकि एक बार आप कॉन्सेप्ट से समझ लोगे ना तो दिक्कत नहीं आएगी यार, कुछ बोरिंग भी नहीं लगेगा और आप इजीली कभी भी भूलोगे नहीं जिंदगी भर। और अगर रूल्स रटोगे तो फिर कंफ्यूजन में आ जाओगे और थोड़े दिन बाद तक याद रहेंगी चीजें बस। लेकिन आप मतलब समझोगे Narration का क्या मतलब होता है, क्यों चेंज करते हैं, तो लाइफ टाइम के लिए हो जाएगा। देखो, Yogesh said Monica went to college yesterday. कहानी क्या हुई होगी कि भाई मान लो मुझे मोनिका पसंद थी, मैं कॉलेज जाती थी मेरे साथ, तो मैं कॉलेज गया और मैंने इधर उधर देखा क्लास में तो मोनिका मुझे दिखाई नहीं दी। अगले दिन मुझे योगेश मिला, मेरा दूसरा क्लासमेट जो है, तो मैं, मेरे को जब जैसे योगेश मिला तो मैंने कहा अरे यार योगेश, कल मैं कॉलेज गया और मोनिका मुझे दिखाई नहीं दी। तो योगेश मेरे को कहता नहीं यार, योगेश, योगेश क्या कहता नहीं यार मोनिका तो कल कॉलेज गई थी। उसने कहा Monica went to college yesterday. Yogesh ने मेरे से क्या कहा, Monica went to college yesterday. भाई तुम्हें ही दिखाई नहीं होगी, दी होगी, वो गई थी कॉलेज। ठीक है, अब यही बात अगर मुझे अपने किसी तीसरे दोस्त को जाके बतानी है तो वो आपका आंसर हो जाएगा। अब देखो यही बात मैं अपने मान लो किसी तीसरे दोस्त, कोई भी एक नाम ले लो, रमेश, रमेश यहाँ लिख लेते हैं, ठीक है। मैं रमेश को जाके अगर यही बात बोल रहा हूं तो मैं कैसे बोलूंगा, भाई मेरी योगेश से बात हुई थी और योगेश ने मुझे बताया, योगेश सेड that. देखो अगर से टू टेल्स में होता है, अगर आगे टू होगा ना तो ही चेंज होता है, तो सेड है तो सेड ही रहेगा। योगेश सेड that, Yogesh ने मुझे क्या बताया, मोनिका। अब ये बताओ यहाँ पे सेड आ गया है, सेक, मतलब सेकंड फॉर्म आ गई है तो पास्ट टेंस है, रिपोर्टिंग वो पास्ट में है तो पास्ट में है तो आगे टेंस चेंज करना है। Went to college yesterday, tense कैसे चेंज होगा, ये है पास्ट इंडेफिनेट तो ये हो जाएगा पास्ट परफेक्ट में। लॉजिक क्या है वो समझो, जब मेरे को ये बात बताई जा रही है तब उससे पहले ये काम हो चुका है, जब मेरे को योगेश बता रहा है उससे पहले मोनिका जाके आ चुकी है कॉलेज, तो इसीलिए ये बात जब मैं अपने तीसरे दोस्त को बताने जा रहा हूं तो ऑलरेडी एक काम होने से पहले दूसरा काम हो चुका है, तो मुझे पास्ट परफेक्ट में डालना होगा इसको, टेंस को। तो मैं कैसे बताऊंगा? योगेश सेड that, Yogesh ने कहा कि Monica had gone, had gone to college. अब मैं पांच दिन बाद जाके ये अपने दोस्त को बता रहा हूं, रमेश को ये बात, तो क्या मैं यस्टरडे यूज कर सकता हूं क्या यार? नहीं कर सकता, क्योंकि ये बात यस्टरडे की नहीं है। जिस दिन मेरी और योगेश की बात हुई ना, उस दिन तो यस्टरडे था, तो आज के दिन मैं कैसे बता पाऊंगा इस बात को? मुझे बताने के लिए बोलना पड़ेगा कि जिस दिन मेरी और योगेश की बात हुई उससे पहले वाले दिन की बात है, मतलब उससे प्रीवियस डे की बात है। तो Monica had gone to college कब? The previous day, the previous day, ठीक है, पूरा लिख लेना इसको यहाँ पे। सो I hope यार यहाँ पे आपको ये कॉन्सेप्ट बिल्कुल क्लियर हो गया होगा। तो अभी देख लेते हैं एक बार। देखो, योगेश सेड that, Yogesh ने कहा कि Monica had gone to college the previous day. The previous day क्यों चेंज हुआ? क्योंकि ये उस दिन से पहले की बात है। चलो अब नेक्स्ट और कुछ सेंटेंसेस करते हैं। राम सेड, मैं राम के पास गया, मुझे खेलने जाना था, शाम का टाइम हो रखा था, मैंने सोचा वॉलीबॉल खेलने चलते हैं, यार राम कल आया नहीं था खेलने के लिए, चलो आज मैं राम को बुला के लाता हूँ। तो मैं राम को बुलाने गया, मैंने कहा राम चलो खेलने चलते हैं यार, वॉलीबॉल खेलने चलते हैं। तो राम ने कहा नहीं भाई मैं नहीं जाऊंगा। मैंने कहा क्यों नहीं जाओगे? तो राम ने मेरे से क्या कहा, Ram said I am preparing for my exam, मैं मेरे एग्जाम के लिए प्रिपेयर कर रहा हूं, ठीक है। अब मैं ग्राउंड में पहुंचा, गेम वेम खेल लिया हमने, गेम के लास्ट में फिर मुझे मान लो मोहित मिलता है, मोहित बोलता है अरे यार पंकज वो राम क्यों नहीं आया आज खेलने के लिए, कल भी नहीं आया आज भी नहीं आया। मैंने कहा भाई मैं राम के पास गया था, राम ने कहा कि राम सेड that, क्या कहा राम ने? अब आई बोलूंगा क्या मैं? नहीं, मुझे बोलना पड़ेगा ही, राम के बारे में बात बता रहा हूं मैं, जो कि हमारे पास खड़ा भी नहीं है अभी, ठीक है। मैं बोलूंगा राम के लिए अगर बोला, मैं बोलूंगा ही, अब बोलूंगा कि वाज बोलूंगा, वाज बोलूंगा, he was preparing for my exam बोलूंगा क्या? मेरे एग्जाम के लिए राम थोड़ी प्रिपेयर कर रहा है, राम तो अपने एग्जाम के लिए प्रिपेयर कर रहा है। तो राम वाज प्रिपेयरिंग मतलब he was preparing for his exam. अब ये बताओ यहाँ पे चीजें आपको समझ में आई या नहीं? माई को हिज में क्यों चेंज किया मैंने? क्योंकि राम जो है वो अपने एग्जाम के लिए पढ़ रहा है, ठीक है। तो मैंने जब ये बात आके बताई तो उस टाइम पे ये पास्ट हो चुकी, पहले की बात हो चुकी है काफी, और सेड है क्योंकि ये पास्ट वर्ब का यूज किया गया है, तो पास्ट का मतलब है पास्ट टेंस में है, तो आपको रिपोर्टिंग वर्ब जब भी पास्ट में होगी तो आपको एक पास्ट में चला जाएगा, आपका जो भी सेंटेंस होगा ना वो एक कदम पीछे चला जाएगा। तो जैसे प्रेजेंट इंडेफिनेट है तो पास्ट इंडेफिनेट चला जाएगा, प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस है तो पास्ट कॉन्टिन्यूअस चला जाएगा, प्रेजेंट परफेक्ट है तो पास्ट परफेक्ट चला जाएगा, प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस है तो पास्ट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस। अब अगर पास्ट इंडेफिनेट होगा तो उससे पहले क्या होता है, पास्ट अगर पहले ही मान लो पास्ट इंडेफिनेट में तो पास्ट इंडेफिनेट से भी पहले होता पास्ट परफेक्ट, उससे भी पहले टाइम में, तो पास्ट इंडेफिनेट चला जाएगा पास्ट परफेक्ट में। और अगर आपका पास्ट कॉन्टिन्यूअस में है तो किसमें चला जाएगा, पास्ट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस में चला जाएगा। और पास्ट परफेक्ट में ही अगर यहाँ पे दिया हो कुछ तो भाई उससे पहले तो कुछ नहीं हो सकता। तो इसीलिए पास्ट परफेक्ट में हो जाता है no change, past perfect change होगा ही नहीं अगर यहाँ पे पास्ट परफेक्ट होता तो, और पास्ट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस होता तो भी चेंज नहीं हो पाता, ठीक है। सो आई होप यार आपको यहाँ पे चीजें बिल्कुल क्लियर समझ में आ गई होंगी। अब देखो इसका सॉल्यूशन भी एक बार देख लो। Ram said that he was preparing for his exam. तो ये माई से हिज क्यों हो गया, आई से ही क्यों हो गया, ये आपको बिल्कुल क्लियर समझ में आई होप अब, अब तक आ गया होगा इतने सेंटेंसेस करने के बाद और कॉन्सेप्ट समझने के बाद। क्योंकि जब मैं किसी और को जाके बात बता रहा हूं तो मैं उस बंदे के बारे में बात कर रहा हूं। तो यहाँ पे जहां, यहाँ पे तो राम बोल रहा था आई, राम के लिए आई आया था, स्पीकर राम था, तो यहाँ पे राम ने अपने लिए बोला था मेरे सामने कि मैं प्रिपेयर कर रहा हूं एग्जाम के लिए। अब यही बात मैं किसी और को जाके बोल रहा हूं तो मैं बोलूंगा राम प्रिपेयर कर रहा है, मतलब वह प्रिपेयर कर रहा है अपने एग्जाम के लिए, तो he was preparing for his exam. So अभी एक बार देखो यार, रूल से अगर किसी बच्चे को समझना है तो रूल्स देख लो क्या होते हैं। रूल्स कहते हैं फर्स्ट पर्सन इन द, देखो हो सकता है कुछ बच्चों को भाई कहानियां थोड़ा टिपिकल लगी हों समझाने में, लेकिन अगर आप कहानी से अगर समझोगे कि चेंज क्यों कर रहे हैं, कैसे कर रहे हैं, तो परमानेंट लाइफ टाइम के लिए याद रहेगा आपको। और अगर रूल से समझना है तो एक बार रूल्स का भी आपको सफर करवा देते हैं। देखो Narration के प्रोनाउन के रूल क्या होते हैं। First person in the reporting speech changes as per subject, कि फर्स्ट पर्सन जब भी आएगा ना वो एज पर सब्जेक्ट चेंज होगा, सेकंड पर्सन ऑब्जेक्ट के अकॉर्डिंग चेंज होगा, और थर्ड पर्सन में can not be change, change नहीं होगा। इसी चीज को याद करवाने के लिए क्या किया जाता है, ये सब रूल्स आपको बुक में आराम से मिल जाएंगे सभी बुक्स में, एस ओ एन, कि फर्स्ट पर्सन सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग चेंज होता है, सेकंड पर्सन ऑब्जेक्ट और थर्ड पर्सन नो चेंज। कैसे होता है आओ फिर दिखा देता हूं एक बार, जो हमने सेंटेंसेस किए उनमें कैसे किया हमने, एक बार क्लियर कर लेते हैं स्क्रीन। ओके देखो ये था sentence, Rakesh said to me I work hard. तो आई क्या था, जब दो बंदे बात करते हैं तो फर्स्ट पर्सन और सेकंड पर्सन क्या होते हैं। मैं अगर किसी बंदे से बात कर रहा हूं तो मैं फर्स्ट पर्सन हूं, मैं बोल रहा हूं यू, तो you second person हो गए, और थर्ड पर्सन कौन होता है, ही या शी, ठीक है। तो आई और we first person, ये फर्स्ट जो वॉइस की वीडियो थी उसमें कवर किया था मैंने वैसे, लेकिन यहाँ जस्ट रिवीजन के लिए बता रहा हूं। सेकंड पर्सन में यू और थर्ड पर्सन में ही, शी, दे, ठीक है, ये सब थर्ड पर्सन में होते हैं। तो यहाँ पे आई क्या है, ये फर्स्ट पर्सन है। फर्स्ट पर्सन किसके अकॉर्डिंग चेंज होगा, आपने वहां पे पढ़ा है S O N as per rule में कि फर्स्ट पर्सन सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग चेंज होगा, तो आई चेंज होगा राकेश के अकॉर्डिंग, तो ही आ गया, समझ गए। अब नेक्स्ट रूल देखो, रा, Ram said to me you are working hard, Ram ने कहा you are working hard, you क्या है, you second person है, यू, यू सेकंड पर्सन है, तो सेकंड पर्सन ऑब्जेक्ट के अकॉर्डिंग चेंज होता है, तो यू से क्या हो जाएगा मी, लेकिन आपको सब्जेक्ट की जगह रखना है तो मी से क्या बोल दोगे आई, तो इसीलिए यू आई में चेंज हो गया। तो अगर आपको रूल से करना है तो रूल से भी इस टाइप से आप देख सकते हो। थर्ड देखो, Rohit said to me she is studying today, तो शी क्या है, शी थर्ड पर्सन है, तो थर्ड पर्सन है तो थर्ड पर्सन तो चेंज होगा ही नहीं, इसीलिए शी का शी रह गया। नेक्स्ट देखो, Rohit says to me I have done this work, तो आई फर्स्ट पर्सन है, फर्स्ट पर्सन सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग, रोहित के अकॉर्डिंग ही हो गया, ठीक है। I love रिया, तो आई सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग मोहित के लिए यूज हुआ है तो ही हो गया। योगेश सेड मोनिका, यहाँ पे तो मोनिका नाम ही आ गया तो नाम नाम ही रहेगा, उसमें तो कोई फर्क पड़ता नहीं। Ram said I am preparing, I first person है तो राम के अकॉर्डिंग ही हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट देखो, बस यहाँ पे रूल आई गए। तो इस टाइप से तो प्रोनाउन के रूल्स, अगर आपको रूल से समझना है तो, और लॉजिक से आपको ऑलरेडी एक बार समझा ही दिया मैंने सही से। अब देखो टेंस के क्या रूल है, अगर रिपोर्टिंग वर्ब पास्ट में होगी, रिपोर्टिंग वर्ब क्या होती है जो स्टार्टिंग में लिखी होती है ना, ही सेड टू मी, तो ये said to me S A I D अगर आ रखा है ना सेड, तो ये पास्ट टेंस हो गया। क्यों हो गया? क्योंकि सेकंड फॉर्म यूज हुई है और वर्ब की सेकंड फॉर्म सिर्फ पास्ट टेंस में यूज होती है। तो अगर सेड आ गया है तो ये पास्ट में है रिपोर्टिंग वर्ब, और रिपोर्टिंग वर्ब जब भी पास्ट में होगी तो आगे टेंस को चेंज करना होता है। और अगर ये पास्ट में ना हो, से आ रखा हो या विल आ रखा हो, विल से आ रखा हो, मतलब प्रेजेंट या फ्यूचर में होगी तो टेंस चेंज नहीं करना होगा, सिंपल। जैसे हमने वो मोहित का वो एग्जाम्पल पढ़ा था I love रिया वाला, मोहित सेज, तो उसमें था मोहित सेज, तो सेज क्या था, प्रेजेंट था, तो प्रेजेंट था तो हमने आगे भी टेंस चेंज नहीं किया क्योंकि वो प्रेजेंट की बात चल रही है। तो ये देखो, अगर रिपोर्टिंग वो पास्ट में है तो कैसे चेंज करेंगे भाई, प्रेजेंट इंडेफिनेट पास्ट इंडेफिनेट, क्योंकि एक एक स्टेप पीछे चला जाता है समय, क्योंकि आप ये बात जब आगे वाले को नरेट कर रहे होते हैं, जाके बता रहे होते हैं इनडायरेक्टली, तो वो टाइम पीछे जा चुका होता है। तो इसीलिए प्रेजेंट की चीज पास्ट इंडेफिनेट में चली जाती है, प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस पास्ट कॉन्टिन्यूअस, ठीक है, is doing होगा तो वॉज डूइंग हो जाएगा, present perfect past perfect, present perfect continuous past perfect continuous. और अगर पहले से पास्ट इंडेफिनेट में है तो पास्ट इंडेफिनेट से पीछे क्या होता है, पास्ट परफेक्ट, पास्ट कॉन्टिन्यूअस से पीछे past perfect continuous, past perfect से पीछे कुछ होता नहीं, इसीलिए नो चेंज। और पास्ट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस, परफेक्ट मतलब हो गया काम पहले ही पास्ट परफेक्ट में जा चुका है तो नो चेंज होगा हमेशा, ठीक है। नेक्स्ट देखो, will would, आपको ऑलरेडी बताया था कि इनकी पास्ट फॉर्म होती है, तो विल होगा तो वुड हो जाएगा, शेल होगा तो शुड हो जाएगा, may might can could must, must में ही रहता है 99%, लेकिन कभी-कभी कंपल्सन की बात आती है तो हैड टू में चेंज होता है, वो हम आगे सेंटेंसेस करेंगे आपको तब समझ आ जाएगा। देखो इसके अलावा एडवर्ब ऑफ टाइम, ये रूल क्या कहते हैं कि टुडे दैट डे में चेंज हो जाएगा, तो इसको रटे नहीं, आपको समझाया गया है टुडे दैट डे में क्यों चेंज हो जाएगा, क्योंकि आप जब उसको किसी तीसरे बंदे को जाके वो बात बता रहे हैं तो उस दिन टुडे है नहीं ना, वो बात तो आप तब की बता रहे हैं जब आप दोनों बंदों की बातें हुई हैं, तो that day, yesterday the previous day, tomorrow the next day, tonight that night, last the previous, मतलब लास्ट आ रखा हो कहीं भी जब डायरेक्ट स्पीच में कि लास्ट कोई भी काम हुआ हो तो आप द प्रीवियस बोलेंगे, क्योंकि लास्ट तो लगा नहीं सकते अभी। हियर का देर हो जाएगा, ठीक है, जैसे वो पौधे वाला एग्जाम्पल पढ़ा था, मतलब he is doing this work तो वो दैट वर्क हो गया, ठीक है। He is studying, I am studying here तो ही वाज स्टडिंग देयर, तो हियर का देयर हो जाएगा, this that these those ago before now then, ठीक है। सो, यहाँ पे आपके Narration के रूल्स भी आपके खत्म हो गए हैं, आपको जोन सा भी फंडा भाई अच्छा लगे आप यूज कर सकते हो, बट, uh, आई प्रीफर कि आप कॉन्सेप्ट से समझें चीजें, कॉन्सेप्ट से अगर आप समझोगे तो लाइफ टाइम के लिए याद रहेंगे। और हाँ, कमेंट बॉक्स में ये जरूर बताना यार कि आज की क्लास आपको कैसे लगी, ये बेसिक कॉन्सेप्ट क्लियर करने वाली क्लास थी। इसके बाद हम नेक्स्ट लेवल के कुछ सेंटेंसेस करेंगे और धीरे-धीरे आपके और कॉन्सेप्ट बिल्डअप हो जाएंगे। पर कमेंट बॉक्स में ये जरूर बताना यार कि कॉन्सेप्चुअली समझने में ज्यादा मजा आया या रूल्स के साथ, कौन सा तरीका आपको बेटर लगता है वो कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। So thanks for watching, bye bye.